आज मैं आपके लिए कोई रेसिपी नहीं लाई हूँ, मैं लाई हूँ बहुत ही useful kitchen tips and tricks जो कि टाइम तो बचाएंगी ही, वेस्टेज भी बहुत कम कर देंगी। ये tips मेरे लिए तो बहुत यूज़फुल रही हैं आज तक, I hope आप सबके लिए भी बहुत यूज़फुल रहें। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल sg foodworld में। इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले sgfoodworld को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट टिप से। आटा गूंदना। आटा गूंदना बहुत ही मुश्किल लगता है कई लोगों को, पर ये बहुत ही आसान है। एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे एक कप आटा। मैंने यहाँ पे चने का आटा लिया है, आप नॉर्मल आटा ले सकते हैं। और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करना है, अभी हाथ से नहीं गूंदना है, इसको एक फोक की मदद से गूंदना है। पानी भी आप एक बारी में मत डालिएगा, धीरे-धीरे करके ऐड करेंगे और फोक की मदद से आटे को, सूखे आटे को इकट्ठा करते जाएंगे, जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ। बहुत ही आसान है आटा गूंदना, इससे बिल्कुल ना घबराएं। एक बारी अगर आपको आ गया तो आप खुद इनिशिएटिव लेंगे कि मैं आटा गूंदूंगी या गूंदूंगा। देखिए बहुत ही आसान है, सारा आटा इकट्ठा हो गया है। अब फोक हटा देंगे और अब इसको हाथ से गूंदेंगे, जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। धीरे धीरे हल्के हाथ से सारा सूखा आटा इकट्ठा कर लेंगे और इसको अच्छे से बाइंड कर लेंगे। देखिए कितना बढ़िया गूंदा है ये, बहुत ही सॉफ्ट है। और इस पे अब ऊपर से घी लगा देंगे हल्का सा। घी लगाने के बाद एक कपड़ा लेंगे और उसको हल्का सा गीला कर लेंगे और आटे को इस कपड़े से ढक देंगे। 10-15 मिनट में ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा आटा, बिल्कुल रोटी के लिए रेडी है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये। नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं। अब सीखते हैं कि हमें रोटी कैसे बनानी है। सॉफ्ट, मुलायम और बिल्कुल गोलगप्पे जैसी फूली हुई रोटी चाहिए होती है हमें, तो देखते हैं कैसे बनानी है। एक छोटी सी लोई लेंगे हाथ में, जितने साइज़ की रोटी बनानी है आपको, और दोनों हाथों के बीच में अच्छे से मल के बिल्कुल गोल बना लेंगे। सूखे आटे में इसको दबाएंगे और हल्के हाथ से इसको बेलन की मदद से बेलेंगे। अगर रोटी बेलते समय आटा चिपकने लग जाए तो इसको फिर इसके ऊपर पड़ेथन लगाएंगे, मतलब सूखा आटा, और फिर बेलेंगे। बहुत हल्के हाथों से बेलना है और हमें ये इंश्योर करना है कि जिस आटा है वो हर साइड से इक्वली गोल बेलें। देखिए कितनी बढ़िया बेली है। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है ये टिप। बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है। जब भी हम रोटी सेक रहे होते हैं, कई बारी रोटी चिपक जाती है तवे पे, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो इसको छुरी की मदद से उतार लेते हैं। बिल्कुल ना चिपके तवे पे रोटी, इसके लिए भी बहुत ही बढ़िया टिप है मेरे पास।
देखिए क्या करना होगा, तवे पे रोटी सेकने से पहले एक या दो बूंद घी या सरसों का तेल लगा के उसको पोने से, कपड़े से अच्छे से पोंछ लेंगे और अब रोटी सेकेंगे तो रोटी बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। देखिए मैं आपको डेमो दे रही हूँ यहाँ पे। तवे पे रोटी चिपकने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, साथ के साथ रोटी भी आपकी बिल्कुल फूली हुई बनेगी। बहुत ही आसान टिप है ये, पर बहुत ही काम की टिप है, है ना दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की ओर। नेक्स्ट टिप तो बहुत ही यूज़फुल है। ज़्यादातर आप देखेंगे किचन में काम करते समय आपके हाथ में लग जाती है गरम, कभी खाना बनाते हुए, कभी रोटी सेकते हुए। तो ये टिप है कि अगर आपके पास मेहंदी है तो उसको फ्रिज में ज़रूर रखें और जब भी आपके हाथ में लगे तो उस मेहंदी को उस जगह पे लगाएं तो छाला बिल्कुल नहीं पड़ेगा। जैसे आप देख सकते हैं मेरे अंगूठे में भी लगी थी पर वहाँ पे छाला नहीं पड़ा है। ये मेहंदी की टिप बहुत ही यूज़फुल है। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। आप जब चॉपिंग बोर्ड यूज़ करते हैं, उस पर कटिंग करते हैं, आप देखेंगे वो हिलता रहता है, तो वो हिले ना उसके लिए क्या करें, दो रबर बैंड चाहिए हमें, दोनों साइड में एक एक रबर बैंड लगा देंगे। बहुत ही आसान टिप है ना, पर ये टिप आपके बहुत काम आने वाली है। अब अगर आप चॉपिंग करेंगे तो देखेंगे चॉपिंग बोर्ड बिल्कुल भी नहीं हिलेगा, बहुत आराम से आपकी चॉपिंग हो जाएगी, पता भी नहीं लगेगा। जितना मर्जी हिलाने की कोशिश कर रही हूँ मैं आपके सामने, देखिए हिल नहीं रहा है। नेक्स्ट टिप है हमारी हरी मिर्च से रिलेटेड। हरी मिर्च काटते समय आप देखेंगे आपके हाथ में जलन सी होने लग जाती है, खारिश सी मचती है, जलन सी होती है। तो ध्यान रखें, हरी मिर्च काटने से पहले आप हाथ में थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लें, फिंगर्स में, पूरे हाथ में, और फिर हरी मिर्च काटेंगे तो आपके हाथ में जलन बिल्कुल भी नहीं होगी और आराम से हरी मिर्च कट जाएगी। पर ध्यान रखें, हाथ बाद में साबुन से ज़रूर धो लें। पर अगर आप हरी मिर्च काट देते हैं गलती से और फिर आपकी जलन हो जाती है, फिर क्या करेंगे? तब भी आपको बिल्कुल नहीं घबराने की ज़रूरत, चिंता मत करिए। एक बाउल में ठंडा दूध लीजिए और थोड़ी सी चीनी डालिए। जहाँ पे जलन हो रही है वहाँ पे ये दूध लगाएंगे तो आपकी जलन मिनटों में गायब हो जाएगी। है ना ये बहुत आसान सी टिप, बिल्कुल जलन चली गई। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। कभी-कभी आपके पास हरी मिर्च आती है और आप फ्रिज में रख देते हैं तो देखते हैं उसमें से निकाल के बदबू आने लगी है, बहुत स्मेल सी आने लगी है। तो कैसे आप अपनी हरी मिर्च को स्टोर करें?
इस हरी मिर्च को अच्छे से धो लें, सुखा लें। जब ये सूख जाए तो एक कंटेनर लेंगे और उसमें एक टिश्यू पेपर बिछा देंगे। जो सूखी हुई हरी मिर्च है उनके ऊपर के डंठल काट देंगे, यानी कि हेड, और आप इस कंटेनर में स्टोर करते जाएंगे। जब सारी हरी मिर्च के डंठल कट जाएं तो इस कंटेनर में डाल के उसे अच्छे से बंद करके फ्रिज में स्टोर कर देंगे और आपकी हरी मिर्च आराम से 10 से 15 दिन के लिए चल जाएगी। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। कभी-कभी ये होता है कि नमक और चीनी जो है उसमें मॉइस्चर आने लगता है, ज़्यादातर बारिशों के मौसम में ऐसा होता है। तो इसके लिए बहुत ही आसान सी टिप, एक वॉयल के कपड़े का टुकड़ा लेंगे, जैसे कि मैं इस वीडियो में दिखा रही हूँ। इसको लोन का कपड़ा भी बोलते हैं, और इस पे डालेंगे चावल। चावल जो है वो मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगा और इसको ऐसे बंद करके रबड़ लगा देंगे और किसी भी चीनी या नमक के डब्बे में इसको डाल देंगे अंदर। ये जो है पूरा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगा और चीनी और नमक में जो मॉइस्चर आ जाता है वो बिल्कुल भी नहीं आएगा और एज इट इज़ रहेगा ये बिल्कुल। ऐसे ही एक पोटली बना के मैं नमक के डब्बे में भी डाल दूँगी, मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप ये टिप ज़रूर अपनाएं। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। जो नींबू है वो बहुत ही ख़राब से हो जाते हैं, आप फ्रिज में रखते हैं तो देखेंगे काले पड़ जाते हैं। ये काले ना पड़े इसके लिए बहुत ही अच्छी टिप है। जो न्यूज़पेपर होते हैं उनके ऐसे चौरस से टुकड़े काट लें और एक एक नींबू पे लपेट दें अच्छे से, ताकि इसके अंदर नमी ना जाए। एक अखबार के टुकड़े में एक ही नींबू लपेटें और अब इसको फ्रिज में आप रखेंगे तो ये नींबू 10 दिन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और बिल्कुल काले नहीं पड़ेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। एक से बढ़ के एक टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, कोई भी ऐसी टिप नहीं है जो आपके यूज़ में ना आए। देखेंगे आप घिया अगर यूज़ करते हैं और काट के रखते हैं तो उस पर काला सा निशान आ जाता है, जैसे कि आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ। तो ये काला सा निशान ना आए इसके लिए क्या करें, फर्स्टली अगर काला सा निशान आ गया है उसको कट कर देंगे उतना पीस, और फिर आपके घर में फॉयल तो होता ही है, तो फॉयल का एक टुकड़ा रेक्टेंगल की शेप में कट कर लेंगे, रेक्टेंगल या स्क्वायर जैसे आपको ठीक लगे, उसको ऐसे आप इस कटिंग के आसपास रैप कर देंगे। जो ये काला निशान है फॉयल में रैप करने के बाद कभी भी नहीं आएगा। अब इसको फ्रिज में आप आराम से रखें। है ना मज़ेदार tips.
अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा अगर आप लोगों को ये टिप्स एंड tricks पसंद आती हैं। ऐसे ही कोई मज़ेदार और interesting useful tips and tricks अगर आपके पास भी हैं तो मेरे साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर मुझे बताइएगा। और इसी के साथ साथ ज़रूर चेकआउट कीजिएगा जो मैंने recipes दूसरी शेयर की हैं अपने चैनल पे। टेस्टी टेस्टी डिलीशियस इडली, उत्पम, बेसन की बर्फ़ी, जलेबी, गुलाब जामुन, बहुत सारी टेस्टी टेस्टी recipes मैंने आपके साथ शेयर की हैं, तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। मिलूंगी ऐसी ही और टेस्टी टेस्टी recipes के साथ और नई नई टिप्स एंड tricks के साथ। मैं अपनी recipes के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन कर दूंगी, बाकी आप चेकआउट भी कर सकते हैं मेरा चैनल, उस पर भी सारे लिंक्स और recipes अच्छे से अवेलेबल हैं। तब तक के लिए लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब का बटन दबाएं।